हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम Optical Fiber केबल के बारे में बात करते हैं। तो Optical Fiber एक प्रकार की केबल होती है। यहाँ पर हमने केबल के आंतरिक भागों को दिखाया है, है ना। इसमें कि प्रकाश सिग्नलों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक क्या किया जाता है, ट्रांसमिट किया जाता है, है ना। इसके तीन पार्ट हमने यहाँ पर देखा है। पहला है कोर, दूसरा है क्लैडिंग और तीसरा है बफर कोटिंग। सबसे पहले हम कोर के बारे में समझते हैं। कोर यह प्रकाशीय तंतु का सबसे आंतरिक भाग होता है। देखिए इनके अंदर ये है, तो ये सबसे आंतरिक भाग होता है जो कि पारदर्शी ग्लास, पॉलीमर, प्लास्टिक या परावैद्युत पदार्थ का बना होता है। इसका जो आकार होता है वो बेलनाकार होता है और व्यास 10 से 100 माइक्रोमीटर तक होता है, है ना। अब हम दूसरे पार्ट की बात करते हैं, इसे हम क्लैडिंग कहते हैं। यह प्रकाशीय तंतु के कोर के चारों तरफ एक बेलनाकार, देखिए कोर के चारों तरफ एक बेलनाकार ठोस होता है जो परावैद्युत पदार्थ का बना होता है, इसे हम क्लैडिंग कहते हैं। तीसरा हम आते हैं बफर कोटिंग। कोर तथा क्लैडिंग को एक अन्य कोटिंग के द्वारा कवर किया जाता है जिसे बफर कोटिंग कहते हैं। बफर कोटिंग करने से क्लैडिंग मटेरियल वायुमंडलीय क्रियाओं से प्रभावित नहीं होता है। चलिए अब हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि Optical Fiber द्वारा प्रकाश का संचरण कैसे होता है, है ना। तो Optical Fiber जो है कम्युनिकेशन में सूचना का क्या करता है, संचरण प्रकाशीय सिग्नल के रूप में करता है, है ना। और सिग्नल का संचरण पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जिसको हम टोटल, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कहते हैं, के सिद्धांत पर यह आधारित होता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के अनुसार जब प्रकाश तरंगें किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती हैं तो परावर्तन कोण क्रांतिक, जिसको क्रिटिकल कोण कहते हैं, से कम होता है, जिसके कारण तरंगें वापस पहले वाले माध्यम में आ जाती हैं, है ना। Optical Fiber में सबसे पहले विद्युतीय सिग्नल को ऑप्टिकल सिग्नल में क्या किया जाता है, परिवर्तित किया जाता है। इसके बाद से में प्रकाश तरंगें किसी कोण पर फाइबर के एक सिरे से, देखिए यहाँ पर एक सिरे से प्रवेश करती हुई दिखाई दे रही हैं। और जैसे ही ये तरंगें क्लेडिंग की सतह में, देखिए कोर से क्लेडिंग की सतह में ऐसे आकर के टकराती हैं, तब ये क्या करती हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन यहाँ पर हो रहा है।
है ना। पूर्ण आंतरिक परावर्तित किरणें फाइबर से आगे की ओर बढ़ती हैं। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आगे की ओर बढ़ रही हैं और यह क्रिया लगातार चलती रहती है तथा ये किरणें फाइबर के दूसरे सिरे, देखिए फाइबर का स्टार्टिंग सिरा है और ये लास्ट सिरा है, दूसरे के सिरे पर की ओर संचरण करती हैं करती हैं और उसके बाद ये क्या करती हैं, बाहर निकल जाती हैं, है ना। लाइट वेव का Optical Fiber में संचरण के लिए पूर्ण आंतरिक परावर्तन अति महत्वपूर्ण है, जिस जिससे कि Optical Fiber द्वारा सूचना का ट्रांसमिशन न्यूनतम हानि के साथ हो सके। आशा करती हूँ कि आपको ये Optical Fiber के केबल की कोर क्लैडिंग और बफर कोटिंग समझ में आई होगी। साथ ही साथ आपको प्रकाश किरण का संचरण किस तरीके से होता है ये भी समझ में आया होगा। Thank you.